दोस्त, आप स्विगी कंपनी में डिलीवरी बॉय की जॉब करते हैं, ठीक है, और आपको फील्ड पर दो चार ऑर्डर्स ही आते हैं। मतलब आप फील्ड पर बैठे रहते हो, दो चार ऑर्डर आते हैं, आपका टारगेट भी नहीं कंप्लीट होता है, और टारगेट नहीं कंप्लीट होता है तो फिर पैसा नहीं मिलता है। भाई टारगेट कंप्लीट होगा तभी इंसेंटिव मिलेगा। आप बहुत ज़्यादा परेशान होते हो जा करके। सुबह बहुत सारे ऐसे ऐसे कस्टमर्स होते हैं भैया, हमसे बोलते हैं भैया हम तो सुबह सात बजे निकल जाते हैं फील्ड पर, ठीक है, और रात को बारह बजे तक काम करते हैं। इस बीच में हमारा दस से बारह ऑर्डर हो पाता है, इससे आगे हो नहीं पाता है, और हमारा जो टारगेट है वो अट्ठारह से बीस ऑर्डर पर है। अब आप बताओ कि कैसे काम चलेगा। बंदा पंद्रह पंद्रह घंटे मेहनत कर रहा है, घर में तो लगता है कि भाई सुबह सात बजे निकल जाता है, रात को बारह बजे हमारा लड़का या फिर हमारा पति घर आता है, फिर हमारा आदमी जो भी वही हो गया, घर आते हैं और पैसा जो है कि कुछ नहीं बन रहा है। तो फिर आपको ये लगता है यार कि ऐसा काम करने से क्या ही मतलब है कि जिसमें पंद्रह घंटे आप टाइम दो और आपका पैसा ही ना बने, तो थोड़ा सा दुख होता है। अच्छा, दुख तब होता है कि जब मान लो कि आपका काम नहीं हो रहा है, आपके साथ में जितने भी लोग हैं फील्ड पर किसी का नहीं हो रहा, तो लगता है कि चलो ठीक है जोन में काम ही नहीं है, फिर जोन में ऑर्डर ही नहीं है। लेकिन लगभग लोगों का काम हो रहा है, आप दो चार दस लोग ही ऐसे हो जिसका नहीं हो रहा है, तो आप बहुत ही सही वीडियो पर आ गए हो। इस वीडियो में पूरी गणित मैं समझा दूंगा, पूरी गणित, पूरी मैथमेटिक्स कि कंपनी का एल्गोरिथम सिस्टम क्या है, कंपनी ऑर्डर डालती कैसे है, उनका क्या सिस्टम है ऑर्डर देने का राइडर्स का, राइडर्स को, और आपकी आईडी पर ऑर्डर क्यों नहीं गिरते हैं, आप गलती क्या करते हो और उस गलती को आपको सुधारना कैसे है। ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। बस विनती और रिक्वेस्ट इतनी करूंगा कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दोगे, ठीक है, और चैनल को आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लोगे लाल कलर के बटन को दबा करके, बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट करके, और कमेंट, लाइक, ये सारी चीज़ें तो आप कर ही देना। दोस्त, वीडियो के बीच में रोकने के लिए थोड़ा सा माफ़ी चाहूँगा, आपके हित की ही तीन बातें बताने के लिए जा रहा हूँ, ध्यान रखना। सबसे पहली बात दोस्त, अगर आप स्विगी कंपनी में जॉब करते हैं, इंस्टामार्ट की आईडी चलाते हैं, फूड की आईडी चलाते हैं और आपके आईडी पर बहुत ही कम ऑर्डर गिरते हैं, बहुत ही कम ऑर्डर गिरते हैं, ठीक है, और या तो फिर आप किसी दूसरे की आईडी यूज़ करते हैं, तो दोस्त आपको ज़रूर से हमसे जीपीएस की मेंबरशिप लेनी चाहिए। हमारे जीपीएस के दो फायदे हैं। सबसे पहला, अगर आप किसी दूसरे की आईडी यूज़ करते हैं तो गैलरी से फ़ोटो अपलोड हो जाएगी, उसका इधर बगल में मैं प्रूफ जो है कि आपको शो कर दे रहा हूँ, आप इधर जो है कि देख सकते हैं। और अगर आप जो है कि आ, मतलब खुद की आईडी यूज़ करते हैं और देखो गैलरी वाला जो एप्लीकेशन है फ़ोटो अपलोड हो जाएगी, उसमें भी दनादन ऑर्डर गिरेंगे आपको। और अगर आपको जो है कि ऑर्डर कम गिरते हैं, आप जो है कि दस दस पंद्रह पंद्रह घंटे जो है कि फील्ड पर बैठे रहते हो और आपका टारगेट नहीं कंप्लीट होता है, आपके जो है कि दोस्त जल्दी जल्दी सारा टारगेट कंप्लीट करके घर चले जाते हैं, तो दोस्त मैं आपको बताऊं, जिनका टारगेट कंप्लीट हो जाता है वो लोग जाहिर सी बात है जीपीएस यूज कर रहे हो और आपको कोई बताएगा नहीं, ठीक है। तो आपको भी जीपीएस की मेंबरशिप लेनी चाहिए। मतलब अगर आप किसी दूसरे की आईडी यूज़ करते हैं, क्योंकि ओरिजिनल एप्लीकेशन पर गैलरी से फोटो नहीं अपलोड हो, हो पाएगी स्विगी की, ठीक है, उसमें लाइव कैमरा कैमरा ओपन होगा, तो आपको प्रॉब्लम होती है किसी दूसरे की आईडी लोगों को यूज़ करने की ज़रूरत तब पड़ती है जब वो उनकी आईडी डीएक्टिवेट हो गई हो तो मजबूरी हो जाती है, क्योंकि एक बार आईडी डीएक्टिवेट होने के बाद में आप जो है कि स्विगी कंपनी में अपने डॉक्यूमेंट से दूसरी आईडी नहीं बना सकते हो, ठीक है, खुद से, ना तो ऑफिस जा करके। तो सबसे पहली बात यही है कि भैया दूसरे के आईडी यूज़ करते हो, ऑर्डर कम आते हैं, तो आपको हम हमसे जो है कि जीपीएस की मेंबरशिप लेनी चाहिए। कॉन्टैक्ट नंबर इधर बगल में अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस। आपको कुछ नहीं करना, इसमें जो है कि हमें कॉल या फिर व्हाट्सअप करना है। आप सबसे पहले हमसे डेमो एप्लीकेशन ले सकते हैं, हम डेमो एप्लीकेशन देते हैं एक दिन के लिए, ले जाओ फील्ड पर यूज़ करो, आपको लगता है कि प्रॉफिट है, अच्छी एप्लीकेशन है, तो आप आकर के हमसे जो है कि मेंबरशिप ले सकते हैं। दूसरी एक चीज़ मैं जो है कि आपको और बताना चाहूँगा दोस्त, अगर आपकी कभी भी स्विगी कंपनी में आईडी डीएक्टिवेट हो गई है तो अब आपके डॉक्यूमेंट से तो आईडी बनने से रही, लेकिन दोस्त हम जो है कि आपकी आईडी बना करके आपको देंगे, हम बना देंगे। आप इंडिया में कहीं से भी हो। मुझे आपसे तीन चीज़ चाहिए, सिर्फ आपका बैंक अकाउंट, ध्यान से सुनना, सिर्फ आपका एक फ्रेश बैंक अकाउंट जो कि स्विगी कंपनी में अटैच ना हो, दूसरा आपका एक मोबाइल नंबर जो कि स्विगी कंपनी में अटैच ना हो, तीसरा आपकी वाइट बैकग्राउंड के साथ में सेल्फी। बस ये तीन चीज़, और मुझे आपका कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, कोई भी डॉक्यूमेंट। आप इंडिया से कहीं से भी हैं, साइकिल की आईडी चाहते हैं, बाइक की आईडी चाहते हैं, भले ही आपके पास लाइसेंस ना हो, ठीक है, पार्ट टाइम चाहते हो, फुल टाइम चाहते हो, इंस्टामार्ट चाहते हो, कौन सा जोन चाहते हो, कौन सा शिफ्ट चाहते हो, सब कुछ करके दे देंगे, सब कुछ। उसका भी एक अलग से चार्ज है। आप जो है इसके लिए भी हमसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं, अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर, ये हमारा कॉलिंग नंबर। तीसरी चीज़ और, तीन चीज़ें बता रहा हूँ, तीसरी चीज़ और सुनो दोस्त, आपके पास में आप आईडी वगैरह बनाने का ट्राई करो, आपके पास में जैसे ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, बहुत लोगों के पास में आधार कार्ड नहीं है, आप अट्ठारह साल के नहीं हैं अपने आधार कार्ड पर, तो हम ये सारी चीज़ें बना देंगे। आपका आधार कार्ड भी आपको बना करके दे देंगे, ठीक है, अगर आधार कार्ड के लिए आते हो पैन कार्ड भी बना करके आपको दे देंगे, आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी बना करके दे देंगे, कोई सा भी डॉक्यूमेंट, कोई सा भी डॉक्यूमेंट हम आपको बना करके दे देंगे, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास में नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम होती है लोगों को। और दोस्त हमारा बनाया हुआ डॉक्यूमेंट कोई फेल भी नहीं कर सकता, ये भी मैं आपको गारंटी के साथ में बोल सकता हूँ। हमारे बनाए डॉक्यूमेंट के साथ में कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है भैया, एकदम ओरिजिनल, एकदम ए वन नंबर ऑनलाइन भी शो करेगा, ऑनलाइन डॉक्यूमेंट शो करेगा, आप जो है कि वेबसाइट पर जा करके डालोगे तो। तो तीन चीज़ें हो गई गाइस, डॉक्यूमेंट भी बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं। तीनों चीज़ के लिए अगर आप चाहते हैं, कोई सी भी प्रॉब्लम है आपकी, तो अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, ये हमारा कॉलिंग नंबर है, आप डायरेक्ट हमसे जो है कि कॉन्टैक्ट करके डील कर सकते हैं। अब आगे जो है कि आप वीडियो देखिए। देखिए दोस्त, बहुत सारी यूट्यूब वीडियोज़ में या फिर बहुत सारे लोग आपको एक चीज़ बताते होंगे कि आप अपने फ़ोन को जो है कि थोड़ा सा स्पेस खाली करके रखिए। होता क्या है कि आप लोग अपने फ़ोन में बहुत सारा वीडियोज़ या फिर बहुत सारी एप्लीकेशन फर्जी वाली इंस्टॉल कर लेते हो, तो बहुत सारा लोड हो जाता है आपके फ़ोन में, तो स्विगी एप्लीकेशन ढंग से वर्क नहीं कर पाती है, ऐसा लोग आपको बोलते होंगे। तो एक हिसाब से ठीक ही बोलते हैं। थोड़ा सा अपने फ़ोन के लोड को आप थोड़ा सा कम करके रखिए, ज़्यादा वीडियोज़ फ़ोटोज़ फ़ोन में ना रखिए जिससे फ़ोन पे ज़्यादा लोड ना हो, और ऐसा फ़ोन हो जिसमें मिनिमम जो है कि चार चौंसठ का रैम रोम हो मिनिमम। लोग तीन बत्तीस, दो सोलह इस तरीके के फ़ोन को भी यूज़ करते हैं, उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। अच्छा ठीक है, ये तो लोग बताते हैं। कंपनी क्या बोलती है आपको? कंपनी ये बोलती है कि आप जो है कि जोन में घूमते रहिए। जैसे होता क्या है, कि राइडर्स की एक कमी होती है, वो फील्ड पर जाते हैं, उनके चार पांच दोस्त लोग होते हैं, वो उन्हीं के साथ अपना बैठ करके दरबार लगा लेते हैं, गप्पेबाजी करते रहते हैं बैठ करके आराम से कि बजेगा तो ठीक है, बजना होगा तो यहीं बज जाएगा, ज़रूरी थोड़ी ना कि घूमने से घूमने से ही बजेगा। लेकिन नहीं, कंपनी आपको क्या बोलती है कि आपको रनिंग पर रहना है। जैसे मान लो कि आपकी फूड आईडी है, फिर इंस्टामार्ट है, तो आप जो है कि एक रेस्टोरेंट के पास हैं, उसके बाद में आप रनिंग पर रहिए, जाइए दूसरे के पास जाइए, पाँच मिनट दस मिनट वहाँ वेट करिए, फिर तीसरे के पास जाइए, फिर चौथे के पास जाइए, इस तरीके से आप रनिंग पर रहिए। ऐसे आपकी आईडी पर ऑर्डर ज़्यादा गिरेंगे, गिरने के चांसेस होते हैं, ऐसा कंपनी बोलती है। ठीक है, ये बात भी थोड़ा सा सही है, वर्क करती है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन दोस्त आप तो ये सारी चीज़ें हमेशा करते हो। एक चीज़ और राइडर्स बोलते हैं आपको, कंपनी भी बोलती है कि अगर आपके स्विगी एप्लीकेशन पर ऑर्डर कम गिर रहे हैं तो आप अपने स्विगी एप्लीकेशन के ऐप इन्फो में जा कर के उसका डेटा क्लियर कर लीजिए या फोर्स स्टॉप कर लीजिए, उससे थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है। तो जी हाँ, ये भी बात थोड़ी सी सही है। ये तीनों चीज़ें थोड़ा थोड़ा वर्क करती हैं, ठीक है, ये तीनों चीज़ें थोड़ा थोड़ा वर्क करती हैं। लेकिन दोस्त अब मैं आपको मेन कहानी बताता हूँ, मेन कहानी सुनाता हूँ, मेन गणित समझो, मेन क्या है। देखो दोस्त, आज के टाइम टाइम में ज़्यादातर लोग जीपीएस का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, दावे के साथ, ठीक है। मैं जा कर के सारे जोनों में, सारे सिटी में जा कर के लोगों का फ़ोन नहीं चेक कर रहा हूँ कि भैया तुम जीपीएस यूज कर रहे हो या फिर नहीं यूज कर रहे हो। अच्छा, जीपीएस क्या है, बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। दरअसल जीपीएस का कोई गणित नहीं, सिर्फ एक गणित है। आप अपनी लाइव लोकेशन के साथ में छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं, लेकिन वहीं अगर आप जीपीएस की मेंबरशिप लेते हैं तो आप अपनी लोकेशन के साथ में छेड़छाड़ कर सकते हैं। बस सिंपल इतना ही है जीपीएस, और कुछ नहीं। कोई बहुत बड़ा जो है कि क्या बोलते हैं उसको, अर्थ ब्रह्म ब्रह्मास्त्र नहीं है, मेरी बात समझो, ठीक है। अब दोस्त हाँ, मैं ये बोल रहा था कि ज़्यादातर लोग फील्ड पर जीपीएस का इस्तेमाल करते हैं, ये मैं दावे के साथ में बोल सकता हूँ। अच्छा, जो लोग जीपीएस आपके जोन में जीपीएस मेंबरशिप लिया है, जिन्होंने इस्तेमाल करते हैं, उनका टारगेट हो जाता है, ठीक है, और आपका टारगेट नहीं होता। क्यों? आप में और उनमें फ़र्क इतना है कि वो लोग जीपीएस का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप जीपीएस का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, बस इतना। अच्छा, मान लो कि आप जीपीएस का इस्तेमाल कर रहे हो तो कहानी क्या होगी, नहीं कर रहे हो तो कहानी क्या है वो आपको मालूम ही है, ठीक है। दोस्त, कंपनी का एल्गोरिथम क्या बोलता है? कंपनी का एल्गोरिथम ये बोलता है कि कंपनी ये चाहती है कि हमें किसी को नाजायज़ पैसा ना देना पड़े। सिंपल सा गणित ये है। कंपनी ये चाहती है कि हमें किसी को मिंजी का फालतू पैसा ना देना पड़े। मेरी बात समझो, जैसे आपके जोन में सौ ऑर्डर आज पूरे दिन में आने हैं, मतलब आपके जोन में आज पूरे दिन में सौ ऑर्डर आएंगे एक एग्जाम्पल के लिए, तो दोस्त उसमें ये हो सकता है कि जो लोग जीपीएस यूज कर रहे हैं, हो सकता है उनको दस पंद्रह पंद्रह ऑर्डर मिल जाए उसी सौ में से, टारगेट उनका कंप्लीट हो जाए, और दो चार लोग आपके जोन में छूट जाएंगे जो लोग जीपीएस नहीं यूज कर रहे हैं, उनके सात आठ ऑर्डर ही होंगे। इतना जीपीएस का फ़ायदा होता है, बस इतना ही है और कुछ नहीं। अगर आप दूसरे किसी की आईडी यूज़ करते हैं तो गैलरी से फ़ोटो अपलोड हो जाती है जीपीएस पर, क्योंकि कई बार होता क्या कि आपकी आईडी वगैरह प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है तो दूसरे की यूज करना मजबूरी बन जाती है। तो ओरिजिनल एप्लीकेशन पर तो गैलरी से फ़ोटो नहीं अपलोड होगी, लेकिन जीपीएस एप्लीकेशन पर हो जाती है, वो भी सिर्फ हमारे मार्केट में कोई नहीं दे रहा है सेल्फी वाला एप्लीकेशन, ठीक है। हाँ, तो मैं ये बोल रहा था, कंपनी का एल्गोरिथम ये कहता है कि भाई हमको किसी को मिंजी ना देनी पड़े, अच्छा फ्री में, फ्री में मिंजी हमको किसी को ना देनी पड़े, सबसे हम काम करवाएं, सबसे ऑर्डर कंप्लीट करवाएं। तो कंपनी कोशिश ये करती है कि अगर 100 ऑर्डर आएंगे पूरे दिन में और 10 राइडर हैं तो 10-10 करके हम सबको दे दें ऑर्डर। कंपनी का जो कंप्यूटराइज सिस्टम या फिर उनका एआई जो है, एल्गोरिथम इंटेल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, उनकी कोडिंग जो है एप्लीकेशन पर, वो इस बेस पर काम करती है। ये आप समझो थोड़ा सा। अब आप बोलोगे कि भाई अगर इस बेस पे काम करती है तो हमारी आईडी पर ऑर्डर क्यों नहीं है। अब यहीं पर जीपीएस पंगा कर देता है, उनके एल्गोरिदम के साथ छेड़छाड़ कर देता है जीपीएस। कंपनी का जो एल्गोरिदम है वो मैंने आपको समझा दिया। कंपनी ये सोचती है कि हमें किसी को फ्री फंड में मिंजी ना देनी पड़े, अगर 100 ऑर्डर हैं तो 10 राइडर हैं तो 10-10 करके हम सबको दें ताकि हमारी जेब से नाजायज़ पैसा ना जाए। कंपनी ये सोचती है। ऐसा होता भी था या फिर होता है, लेकिन यहीं पर जीपीएस थोड़ा सा उनके एल्गोरिदम को छेड़छाड़ करता है। उसी में, उसी 10 राइडर में से जो लोग जीपीएस का इस्तेमाल कर रहे हैं, हो सकता है उनको 10 की जगह 15 ऑर्डर, हो सकता नहीं गिरता है, 15 ऑर्डर गिर जाएंगे और 2-4 लोगों का टारगेट उसी में छूट जाएगा। तो मेन गेम ये है, मेन गेम आपको समझ में आ गई। अब एक चीज़ और बताता हूँ, काफ़ी लोग जीपीएस इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद में भी बोलते हैं कि भैया हमको ऑर्डर नहीं गिर रहा है। उसका मेन गेम बताता हूँ। देखो भाई मेरे, आप अपनी लोकेशन को पता है कहाँ रख रहे हो? आप अपनी लोकेशन को ऐसे रेस्टोरेंट पर या फिर ऐसे इंस्टामार्ट पर रख रहे हो जहाँ पर पहले से ही 50 राइडर बैठे हुए हैं। बात को समझना भाई, जिस रेस्टोरेंट या फिर जिस इंस्टामार्ट के पास में 50 लोग पहले से बैठे हुए हैं, दरबार लगा करके रखा है, पंचायत जोड़ करके रखी है, वहीं पर आप भी बैठो या फिर वहीं पर आप जीपीएस लगा दो, बराबर है। क्योंकि 50 लोग तो पहले से बैठे हैं और कंपनी का एल्गो, एल्गोरिथम सिस्टम क्या है वो आपने समझ ही लिया है। तो भाई उन 50 को गिरेगा या फिर आपके, आपके पास गिरेगा, इसमें जीपीएस का कोई रोल नहीं, कोई फ़ायदा नहीं। तो आपको हमेशा ये सोचना चाहिए कि आप हमेशा अपनी लोकेशन को ऐसी जगह पर पिन करो जहां पर दरबार ना लगा हो।
ठीक है। और आपको इतना दिन काम करते करते ये चीज़ तो अंदाज़ा हो गया है कि कौन से ऐसे रेस्टोरेंट है जहाँ पर दबा के ऑर्डर का फ्लो होता है। अगर नहीं हुआ है तो स्विगी का फूड वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल करके सुबह उठ के चेक कर लिया करो किस रेस्टोरेंट पे ऑफर चल रहा है, जहाँ पर ऑफर चलेगा वहीं पर ऑर्डर दबा करके गिरेगा पूरे दिन। क्योंकि भाई चार पैसा बचाना किसको अच्छा नहीं लगता। अभी आपको अगर ऑर्डर करना होगा स्विगी कंपनी से कुछ, तो आप क्या सोचोगे, जहाँ पर ऑफर चल रहा है चार पैसा बच रहा है वहीं से तो करोगे, उसी रेस्टोरेंट से, तो दबा करके उसी पर ऑर्डर आएगा। तो आपको जीपीएस भी ऐसी जगह रखना है जहाँ पर राइडर ने दरबार नहीं लगाया, ज-, चालीस पचास लोग इकट्ठे नहीं है, सिंगल वो रेस्टोरेंट है, वहाँ पर आपको जीपीएस रखना है, तब तो आपकी आईडी पर ऑर्डर गिरेगा। ठीक है, एक चीज़ और है, आप, आप कभी ट्राई कर लेना, अगर आप जीपीएस यूज करते हो तो आप एक, एक ट्रायल कर लेना। आप अपनी आईडी को जोन के बाहर एक घंटे के लिए रखो, मेरी बात समझो, आप अपनी आईडी को जोन के बाहर एक घंटे के लिए रख दो, उसके बाद में उठा करके उसी आईडी को जैसे ही आप जोन के अंदर लाओगे तुरंत आपकी आईडी पर ऑर्डर गिर जाएगा। चाहे आप रेस्टोरेंट पर रखो या फिर ना रखो, चाहे पचास लोगों के बीच में ला करके आईडी को रख दो, तुरंत आपकी आईडी पर ऑर्डर गिरेगा। और रिटर्न ऑर्डर हो सकता है गिर जाए, वैसे रिटर्न ऑर्डर गिरना मुश्किल होता है, रिटर्न हो सकता है गिर जाए। तो कंपनी का ये एल्गोरिदम है, ये एल्गोरिदम है। कंपनी सोचती है कि ये बंदा एक घंटे से बाहर था, अभी अभी ये जॉब पे आया, तो इसको हम सबसे पहले ऑर्डर दे दें, भले ही आप पचास लोगों के बीच में हो, लेकिन आपकी आईडी पर ऑर्डर गिर जाएगा। ये चीज़ आप ट्रायल करके देखना। हमारा भाई सब अनुभव किया हुआ, सारा एक्सपीरियंस किया हुआ मामला हम आपको जो है कि बता रहे हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपको समझा दी। तो I hope कि आपको स-, लगभग चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये बहुत सारी कन्फ्यूजन लोगों के अंदर होती है भाई, जीपीएस ले लेने मात्र से ही भाई हम तो एप्लीकेशन बना करके आपको दे रहे हैं, अब हमारे हाथ में थोड़ी ना है भाई, जेन्युइन काम जब जोन में होगा, जेन्युइन ऑर्डर जब जोन में होंगे तभी तो आपकी आईडी पर ऑर्डर गिरेंगे, नहीं उसमें जीपीएस क्या करेगा बताओ। अगर जोन में ऑर्डर ही नहीं होंगे तो जीपीएस उसमें क्या करेगा, हैं भाई। हम, हम ऑर्डर बना करके थोड़ी ना एप्लीकेशन पर छोड़ेंगे अपने कि भैया आपने जीपीएस ले लिया है तो चलो ठीक है हम ऑर्डर छोड़ रहे हैं तुम्ही को गिरेगा दबा। नहीं, जोन में काम है तभी जीपीएस भी काम करेगा। भाई बाइक है, बाइक तो चलती है, चलती है ना, उसमें तो मना कर नहीं सकते कि नहीं इसमें पेट्रोल नहीं है तो चलेगी ही नहीं। भाई पेट्रोल डालोगे तब ना चलेगी, तो जोन में जब ऑर्डर होंगे तब ना गिरेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझने वाली चीज़ है, छोटी-छोटी चीज़ें लोगों को थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है तो मैंने कहा एक वीडियो ही क्रिएट कर देते हैं, लोगों को बताने से अच्छा है। तो गाइज़ ये चीज़ है। तो लास्ट में ये चीज़ बोलूँगा कि जीपीएस वगैरह आपको लेना चाहिए, मेंबरशिप अस्सी इक्यासी छब्बीस जीरो चार सौ पैंतीस, जो कि मैंने बता ही दिया वीडियो के बीच में, आप कॉन्टैक्ट करिए। तब तक के लिए धन्यवाद, हम अगली किसी वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, लव you guys.